नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन केयर सिक्स में और रुख करते हैं बिहार की तरफ। दोस्तों, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। ये न्यूज़ अपडेट है दोस्तों, बिहार के हिंदुस्तान खबर से अपडेट की गई है। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी इसके बारे में बता रखा था कि यहाँ पे फिजिकल टीचर्स की रिक्रूटमेंट आने वाली है। ये आठ हज़ार तीन सौ छियासी अनुदेशकों की भर्ती है, लेकिन आपको एक चीज़ क्लियर कर दें यहाँ पे कि ये प्रखंड वाइज जो है ना आपकी वैकेंसी अपडेट की जाने वाली है। सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से शिक्षा विभाग ने ये नियुक्ति की मांग की थी, जिसका कि अपडेट अब पंद्रह दिन और समय लग सकता है। क्योंकि आप सभी को बता दें कि इस बहाली की प्रक्रिया को जल्द से जल्द लेने की फैसले किए गए थे और वहीं पे जो शिक्षक बहाली है, टीचर की रिक्रूटमेंट की नियुक्ति है, वो भी अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है बिहार सरकार की। तो इसमें एक और नया वैकेंसी अपडेट आ रहा है दोस्तों, जिसमें कि नियुक्ति की प्रक्रिया को लेकर और पंद्रह दिन आपके लग सकते हैं यहाँ पे। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सारा डिटेल आपको अपडेट करेंगे इस वीडियो के माध्यम से जो भी इस न्यूज़ अपडेट में दी गई है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से पहुंच सके। बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, बिहार की परीक्षाओं की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारा चैनल वाई टी एजुकेशन भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां रोज शाम आठ बजे आपको बिहार दरोगा का ये फुल मॉक टेस्ट दिया जा रहा है। तो इन फुल मॉक टेस्ट के जरिए आप अपनी परीक्षा की तैयारी को और भी यह मजबूत कर सकते हैं। दोस्तों, आप सभी के लिए ये 25 मॉक टेस्ट जो है ना रेडी करके तैयार किए गए हैं, जिसमें कि 2500 क्वेश्चन है बिहार एसआई के प्रैक्टिस सेट को लगाने के लिए। तो ये प्रैक्टिस सेट आप लेकर लगा सकते हैं मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। तो इसको जरूर जरूर ले लीजिएगा। वाई टी एजुकेशन के एप्लीकेशन पे ये अवेलेबल है, वहां से जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों चलिए अब लेकर चलते हैं इसकी न्यूज़ अपडेट पे। जैसा कि आप सभी को बता दें दोस्तों यहाँ पे कि जो अपडेट दी गई है इस बहाली की प्रक्रिया को लेकर, ये बहाली की प्रक्रिया राज्य के सभी सरकारी प्रारंभिक विद्यालयों में शारीरिक शिक्षा एवं सह स्वास्थ्य अनुदेशक के रूप में ली जाएगी। इन रिक्त पदों की बहाली की उल्टी गिनती अब शुरू हो चुकी है। पंचायत चुनाव को लेकर जारी आदेश यहाँ पे जो भी दिए गए थे और आदर्श आचार संहिता को लेकर समाप्त होने होते ही इसकी तैयारी शिक्षा विभाग के प्राथमिक निदेशालय में तेज हो जाएगी। और विदित हो कि आपको बता दें कि हाल ही में संपन्न विधानमंडल के शीतकालीन सत्र में आए इसके नए जुड़े हुए सवाल पर शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने यहाँ पे एक अपडेट भी दिया था। वो अपडेट क्या कहा था इन्होंने, उन्होंने साफ कर दिया था कि पंचायत चुनाव की प्रक्रिया के समाप्त होने के एक महीने के अंदर शारीरिक शिक्षा अनुदेशकों की नियुक्ति विज्ञापन की जाएगी। तो अभी यहाँ पे जब तो बोला गया था विधानमंडल का ये सत्र खत्म हुए लगभग पंद्रह से ऊपर दिन हो चुके हैं, लेकिन अभी भी इस प्रक्रिया में आपको पंद्रह दिन का समय देखने को लग रहा है कि यहाँ पे और लग सकते हैं। शिक्षा विभाग ने ये अपडेट दिया है कि आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक शारीरिक शिक्षा अनुदेशकों की नियुक्ति की प्रक्रिया को लेकर यहाँ पे जारी किया जाएगा। इसको लेकर शिक्षा विभाग ने सामान्य प्रशासन विभाग से मार्गदर्शन भी मांगा है और दो सप्ताह पहले ही इसको लेकर प्राथमिक शिक्षा निदेशालय की ओर से सामान्य प्रशासन विभाग को पत्र भेजा गया और साथ ही वहां पे दोस्तों मार्गदर्शन आते ही निदेशालय के ओर से नियुक्ति की प्रक्रिया का आरंभ कर दिया जाएगा। तो ये एक बड़ा अपडेट है और अभी भी बताया जा रहा है कि पंद्रह दिन और इस प्रक्रिया में लग सकते हैं इसके नोटिफिकेशन आने में। दोस्तों आपको बता दें कि आठ हज़ार तीन सौ छियासी पद रिक्त हैं यहाँ पे टोटल, जिसमें कि शिक्षा विभाग ने इन रिक्त पदों के लिए स्वीकृति पदवार यानी कि यहाँ पोस्ट वाइज कमेटी से अपडेट कर चुका है, जिसमें नियुक्ति को लेकर राज्य में करीब आठ हजार रुपये मासिक वेतन इसकी देय होगी, जो कि अनुदेशक की बहाली की प्रक्रिया में दी जाती है। दोस्तों ये नियुक्ति की प्रक्रिया जो है अलबत्ता शारीरिक शिक्षा अनुदेशकों को विभाग की ओर से दो सौ रुपये सालाना वेतन की वृद्धि का लाभ भी दिया जाएगा। यहाँ पे एक अपडेट और दिया जा रहा है दोस्तों बहाली की प्रक्रिया में कि बहाली की प्रक्रिया में निर्धारित क्या क्या होंगी। तो देखिए जानकारी से मुताबिक बता दें आपको कि विभाग की इनकी बहाली को लेकर दो मुख्य काम अभी करने हैं। एक तो यह निर्धारित होना है कि बहाली की प्रक्रिया क्या अपनाई जाएगी और यदि नियोजित शिक्षकों की तर्ज पर यह नियुक्ति होती है तो प्रखंड नियोजन के नियुक्ति पदाधिकारी इसके बनाए जाएंगे। और दूसरा और मुख्य काम जो बचा है कि जो रिक्त पद हैं, है ना, रिक्त पदों को आरक्षण और रोस्टर क्लियरेंस मिले। साथ ही विभाग की ओर से अभी हर जिलों में, सभी जिलों में पद भी आवंटित करना है। तो पंद्रह दिन तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि नोटिफिकेशन आने में लगेगा, लेकिन बहाली की प्रक्रिया का निर्धारण अभी भी नहीं हो पाया है। और ये अपकमिंग वैकेंसीज का अपडेट यहाँ पे हमारे जो शिक्षा मंत्री हैं विजय कुमार चौधरी जी, इन्होंने कहा है कि पंचायत चुनाव के खत्म होते ही, प्रक्रिया समाप्त होते ही एक महीने के अंदर शारीरिक शिक्षा अनुदेशकों का नियुक्ति यहाँ पे लिया जाएगा। और ये अपडेट प्रभात खबर से भी निकाला गया था और आज हिंदुस्तान खबर से भी इसका अपडेट दिया गया है। दोस्तों आप सभी को बता दें इसके बारे में एक अपडेट और दिया था। अब इसमें रही कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या होगी, तो देखिए Physical Teacher का रिक्रूटमेंट है यहाँ पे, है ना। तो आप लोगों को यहाँ पे फिजिकल कोटे से रिलेटेड जितने भी सर्टिफिकेट हैं वो आपके पास होना चाहिए खेल जगत से, ठीक है। और ये अपडेट आपको ग्रेजुएशन बेसिस पे दिया जा रहा है, मतलब कि आपका ग्रेजुएशन तो होना ही चाहिए, साथ ही साथ आपका यह सर्टिफिकेट भी होना चाहिए प्ले को लेकर, तो खेल को लेकर। तो ये सारी जो है प्रखंड वाइज नियुक्तियां होने वाली हैं नियोजन की इकाइयां के माध्यम से। और दोस्तों ये नियुक्ति जो होगी आरक्षण रोस्टर क्लियरेंस होने के बाद ही होगी। तो उन सभी छात्र छात्राओं के लिए अच्छी वैकेंसी अपडेट हो सकता है, अवसर है यहाँ पे बिहार की तरफ से जो कि अपडेट दिया जाएगा। तो अभी तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों।
लेकिन अगर हम बिहार की और परीक्षाओं की बात करें जिसमें कि अमीन की भर्ती को लेकर सबसे ज़्यादा यहाँ पे मुद्दा गर्म हुआ है, क्योंकि आज 9 तारीख है और आपको बता दें कि 9 तारीख का अपडेट था कि बहुत सारे छात्र जो है ना पटना गए हैं हमारे मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से मिलने के लिए भी अपडेट करने को। यहाँ पे उस बहाली को अगर रद्द किया गया है तो उसका आधार बताइए, और आखिर जब कोर्ट ने यहाँ पे उसको रद्द किया है तो हमारी नई बहाली की प्रक्रिया कब तक होगी, इसके बारे में भी अपडेट हमको जल्द से जल्द दी जाए। तो ये अपडेट की मांग की गई है अमीन भर्ती को लेकर। वहीं पे दोस्तों जितना भी वैकेंसी का अभी बहाली का प्रक्रिया चल रहा है, जैसे कि बीपीएससी का बहाली का प्रक्रिया जो चल रहा है उसका भी नया डेट अभी आना है, जो भी नया डेट आएगा हम आप तक अपडेट करेंगे। बिहार दरोगा की परीक्षा जो है अभी 26 तारीख को होनी है, है ना, 26 दिसंबर को उसकी परीक्षा होनी है और ये फाइनल होगा क्योंकि 10 तारीख से यानी कि कल से आप अपना एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर सकेंगे उसके लिए। तो ये सारे अपडेट हैं। वहीं पे जब हम बात करेंगे बिहार एसएससी की, तो इसकी काउंसलिंग का लिस्ट दे दिया गया है और वेन्यू भी बता दिया गया है, डेट भी बता दिया गया है, ठीक है। तो ये सारे का सारा वीडियो है, मैंने आपको अपडेट किया है चल दोस्तों अपने चैनल के माध्यम से, तो आप जाके वहाँ से भी देख सकते हैं। दोस्तों ये एक एक वीडियो जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप इसे ज़रूर देखें और इसको समझने का प्रयास करें। जी हाँ, ये देख सकते हैं यहाँ पे एसबीआई की वैकेंसी का अपडेट दिया गया है। साथ ही साथ देखिए यहाँ पे बिहार के अमीन की वैकेंसी के बारे में हमने बताया और इसका जो वैकेंसी रद्द किया गया है उसके बारे में सभी मिलकर आवाज़ उठाएं, इसलिए ये आपके लिए वीडियो भी बनाया हमने अलग से। बिहार दरोगा की परीक्षा में क्या पारदर्शिता लाई जाए उसके बारे में भी बात हुई है। बीपीएससी का एग्जाम डेट दे दिया जाए उसके बारे में भी बात हुई है यहाँ पे। तो इस वीडियो को आप लोग भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लीजिएगा अपने दोस्तों के ग्रुप में भी। और आप सभी का जो बिहार एसएससी का काउंसलिंग का अपडेट है वो इस वीडियो में अपडेट किया गया है, तो इस वीडियो को भी जरूर देख लीजिएगा जो भी छात्र बिहार एसएससी से जुड़े हैं। तो बिहार की सभी परीक्षाओं का अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिलता रहेगा, तो अभी जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ हमारा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लीजिएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। धन्यवाद।